हेलो दोस्तों, एक बार फिर आपको आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज यह वीडियो उन छात्रों के लिए काफ़ी ही इंपॉर्टेंट रहेगा जो ssc gd 2024 की तैयारी कर रहे हैं। तो क्योंकि मैं इस वीडियो में मैथ में कैसे 40 में 40 स्कोर करना है उसके बारे में बात करेंगे, उसका स्ट्रेटजी क्या होना चाहिए और पिछले साल किस चैप्टर से कितने क्वेश्चन पूछे गए थे उस सभी का एनालिसिस सिलेबस के साथ मैं इस वीडियो में करवाऊंगा। तो अगर आप इस चैनल पे नए हैं, ssc gd की तैयारी कर रहे हैं तो इस चैनल को जरूर ही सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यह वीडियो पूरे एनालिसिस के साथ बनाया गया है कि किस चैप्टर से कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्वेश्चन का स्टैंडर्ड क्या रहता है, क्वेश्चन किस तरह के पूछे जाते हैं, उस सभी के बारे में हम इस 4 से 5 मिनट के वीडियो में बात कर लेंगे। अगर यह 4 से 5 मिनट के वीडियो को देख लेते हैं तो आपके लिए काफ़ी ही बेनिफिशियल होगा, क्योंकि आपके पास अब एग्जाम के लिए 2 से 3 मैक्सिमम बात कर रहे हैं हम, 3 महीने का समय बचा हुआ है, इससे ज़्यादा नहीं बचा हुआ है। तो इतने कम समय में अगर आपका मैथ अभी तक तैयार नहीं हुआ है, पूरा सिलेबस कवरेज नहीं हुआ है, तो किस किस चैप्टर को कवर करें जिससे कि आपके सारे क्वेश्चन हल हो जाएं एग्जाम में। तो आप इस वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिएगा। तो चलिए हम लोग पहले तो आप डिस्कस कर लेते हैं सिलेबस इस बार के नोटिफिकेशन में क्या दिया है। तो पहला सिलेबस के चैप्टर में दिया है आपको नंबर सिस्टम। नंबर सिस्टम से क्वेश्चन पूछे जाने हैं। उसके बाद computation of whole number, decimal, fractions and relationship between the number. उसके बाद फंडामेंट, फंडामेंटल अर्थमेटिकल ऑपरेशन होंगे, percentage, ratio, proportion, average, interest, profit and loss, discount, mensuration, time and distance, ratio and time and time and work. ये सभी सिलेबस दिए हुए हैं। इतने सारे सिलेबस में से किस किस चैप्टर को इन्होंने ज़्यादा क्वेश्चन पूछे हैं यह उसके बारे में पहले अब हम लोग बात कर लेते हैं। तो देखिए ये जो डाटा हम तैयार किए हैं जो कि जनवरी फरवरी में 2023 में जो एग्जाम हुए थे जनवरी फरवरी में, उसी के आधार पे जो लेटेस्ट एग्जाम जीडी का हुआ है उसके आधार पे ये डाटा तैयार किया गया है। सारे शिफ्ट को एनालिसिस करने के बाद ये डाटा तैयार किए हुए हैं कि डाटा पे आप बिलीव कर सकते हैं। तो चलिए देखिए प्रॉफिट एंड लॉस और परसेंटेज की बात करते हैं। ये दोनों चैप्टर हम लोग मान सकते हैं कि एक ही है। अगर आपका परसेंटेज क्लियर है तो प्रॉफिट एंड लॉस काफ़ी ही आपको ईजी लगेगा। तो इस दोनों चैप्टर मिला करके 7 से 8 क्वेश्चन, टोटल 20 में से 7 से 8 क्वेश्चन इसी चैप्टर से पूछे जाते हैं। अगर आपको नहीं बिलीव हो रहा है तो आप हमारे चैनल पे ही वीडियो अपलोडेड है, 2 शिफ्ट का अभी तक वीडियो अपलोड कर दिया है, बाकी और अपलोड होगा उसमें जा करके आप चेक कर सकते हैं कि प्रॉफिट एंड लॉस और परसेंटेज से कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये और काफ़ी बेसिक रहता है। तो अगर आप इस दोनों चैनल चैप्टर कंप्लीट कर लेते हैं तो आपको यहाँ से 7 से 8 नंबर में आपको रखा हुआ है, 7 से 8 क्वेश्चन आपके लिए रखा हुआ है, काफ़ी ही बेसिक होता है। उसके बाद हम बात करते हैं टाइम एंड वर्क। तो टाइम एंड वर्क से किसी शिफ्ट में 2 तो किसी शिफ्ट में 3, अगर यहाँ पर 3 पूछा तो यहाँ पर कम कर दिया जाएगा क्योंकि 20 क्वेश्चन ही पूछे जाने हैं। उसके बाद टाइम एंड डिस्टेंस से भी 2 से 3 क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, किसी में 2 तो किसी में 3, मिनिमम 2 तो पूछता ही पूछता है।
मेंसुरेशन की बात करते हैं तो मेंसुरेशन में बेसिक क्वेश्चंस होते हैं। अगर आपका बेसिक क्लियर है, मतलब फार्मूला सब सारे क्लियर है, तो आप डायरेक्टली क्वेश्चन को इजीली सॉल्व कर सकते हैं। दो से तीन क्वेश्चन यहाँ पे भी आपको अवेलेबल है। आप मेंसुरेशन के सिंपल सिंपल क्वेश्चन को प्रैक्टिस कर लेंगे तो दो से तीन क्वेश्चन आप यहाँ से क्रैक कर सकते हैं। बात करते हैं नंबर सिस्टम में, तो नंबर सिस्टम में मैक्सिमम जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं एचसीएफ और एलसीएम। एचसीएफ और एलसीएम जो रिलेटेड क्वेश्चन होता है उस सभी को आप क्लियर कर लें। दो क्वेश्चन आपको यहाँ से पूछे जाते हैं। उसके बाद हम करते हैं, बाद में है सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट। सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट से हर एक शिफ्ट में दो दो क्वेश्चन पूछे गए हैं। उसके बाद है रेशियो एंड प्रपोर्शन से दो से तीन क्वेश्चन जो कि नंबर रिलेटेड होता है उस सभी से क्वेश्चन पूछा गया है। तो सिर्फ इतना ही चैप्टर अगर आप कर लेते हैं तो आपके लगभग लगभग सारे क्वेश्चन कवर हो जाएंगे एग्जाम में। ज़्यादा कुछ करने की कोई ज़रूरत नहीं है। इतने को पहले आप बेसिक क्लियर कर लेते हैं तो आपके लिए ट्वेंटी में क्वेश्चन में ट्वेंटी क्रैक करना काफ़ी ही आसान होगा। तो सबसे पहला आप लोग काम करें, इस दोनों चैप्टर को फोकस करें। तो मैं इस चैनल पे भी परसेंटेज को सबसे पहले आपको मैं बना के दिखा रहा हूँ, जो कि जीडी के लिए स्पेशल होगा। किस तरह के क्वेश्चन पूछे थे जीडी में, उसी के आधार पे हम परसेंटेज को आपको सारी बेसिक क्लियर कर देंगे। उसके बाद प्रॉफिट एंड लॉस को हम लोग क्लियर करेंगे। तो आप इस चैनल को अवश्य ही सब्सक्राइब कर ले अगर आप जीडी की तैयारी करते हैं। सारे चैप्टर को हम कवर कर देंगे आपको एग्जाम से पहले। तो चलिए वीडियो को यहीं कंप्लीट करते हैं। आपने पूरा वीडियो देखा उसके लिए आपको बहुत धन्यवाद।